सेक्टर है जहां पर आज काफ़ी नरमी दिख रही। चुनिंदा एक दो एमएनसीज को, बड़ी एमएनसीज को अगर छोड़ दे तो सारे ही शेयर्स एफएमसीजी सेक्टर के कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। Tata Consumer में सबसे ज़्यादा गिरावट है, सात परसेंट से ज़्यादा की। ब्रिटानिया, गोदरेज कंज्यूमर, मैरिको सब कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। कोई टॉपिक यहाँ पर अक्षय जी एफएमसीजी सेक्टर से?
जी देखिए, काफ़ी सारे जो एफएमसीजी भी इस बार सेक्टोरल एक्शन में डिफेंसिव बेट्स में भी काफ़ी पिटाई है, तो बहुत ही सोच समझ के ट्रेडिंग भी करना है क्योंकि broader market trend stock specific action काफ़ी नेगेटिव है। तो यहाँ पे अगर स्टॉक चुनने वाली बात है एफएमसीजी पैक से, तो कहीं ना कहीं ITC एक सपोर्ट पे आया हुआ है और सपोर्ट के एरिया से रिकवर कर रहा है। अगर आप देखें तो 480 पे दूसरा दिन है जहाँ पे एक थोड़ी सी डिमांड एरिया बनती हुई दिख रही है गए दो दिन के ट्रेडिंग एक्शन से, और शॉर्ट टर्म में भी कहीं ना कहीं एक सपोर्ट एरिया का कंफर्मेशन है 480 पुट राइटिंग एक्शन देख के। तो मेरा मानना है कि अगर ये सेक्टर में आपको बाइंग ही करनी है तो ITC में आप एक शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग बेट देख सकते हैं। रिकवरी में स्टॉक में 500 या 505 के टारगेट बनते हुए दिखेंगे और ये ट्रेड में आपको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस 472 का बन के बाय कर, बाय करना है।
ठीक है, ये एक अहम रणनीति आपको मिलती हुई ITC पे।
ब्रॉडर मार्केट से कुछ और stocks की चर्चा करते हैं। IT शेयरों पर आज काफ़ी दबाव दिख रहा है और खास करके मिड कैप और स्मॉल कैप IT कंपनियां ज़्यादा कमज़ोर हैं। Coforge, परसिस्टेंट, Infosys सब दो से पाँच पाँच परसेंट तक कमज़ोर यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। यहाँ से अक्षय, क्या आपका व्यू क्या बन रहा है IT शेयरों पर?
जी, IT as a sector अगर आप देखें तो मैं निफ्टी आईटी का प्राइस चार्ट देख रहा था, वीकली प्राइस चार्ट जो उसका सेक्टोरल इंडेक्स का है, मेरे मेरे हिसाब से सात से आठ हफ्ते हो चुकी है कि एक साइडवेज कंसोलिडेशन में चल रहा है ये आईटी पैक। स्टॉक स्पेसिफिक तो एक्शन देखने को मिल रहा है, but overall as a sector बहुत ही अहम सपोर्ट पे ट्रेड हो रहा है। अगर सपोर्ट ब्रीच करे तो काफी सारे आईटी stocks में आपको थोड़ी सी बिकवाली का प्रेशर देखने को मिल सकता है। मेजर आईटी stocks के रिजल्ट भी हो चुके हैं, तो कोई पॉजिटिव हमने एक बाय ट्रिगर भी रिजल्ट के पोस्ट आईटी stocks में नहीं देखा। तो एक कॉशन एडवाइस करना चाहूंगा, आईटी में कोई भी आपकी बाय पोजिशनिंग है तो करंट रेट से आपको वन, वन से वन टू परसेंट नीचे स्टॉप लॉस स्ट्रिक्टली मेंटेन करके होल्ड करना है या एग्जिट कर लेना है, क्योंकि मेरे हिसाब से थोड़ा सा एक कॉशन है, यहाँ से stocks में थोड़ी सी बिकवाली का प्रेशर आगे जाके बढ़ सकता है, तो टाइट स्टॉप लॉस से काम करने की मेरी राय रहेगी आईटी stocks में।
ये है आईटी stocks पर नजरिया अक्षय जी की तरफ से आता हुआ। बढ़ते हैं
जहां पर कमजोर नतीजों की वजह से कुछ बैंक्स काफ़ी कमजोर नजर आ रहे हैं। कोटक बैंक, आरबीएल, यहाँ पर गिरावट काफ़ी ज़्यादा है। हालांकि एक आध दिग्गज बैंक है एचडीएफसी जो बाजार को भी सपोर्ट कर रहा है और वही एकमात्र ऐसे बैंक है जो पूरे प्राइवेट बैंक्स के पूरे पैक में वही ग्रीन निशान में है, वही पूरी तरह से मजबूती दिखा रहे हैं। लेकिन बाकी बैंकों की हालत काफ़ी ख़राब है। induslnd bank देखिए, यहाँ पर भी तीन परसेंट से ज़्यादा की गिरावट। इन बैंकों में, प्राइवेट बैंकों में कोई आपकी टॉपिक है क्या अक्षय?
जी देखिए, आज प्राइवेट बैंकिंग स्पेस काफी पिटा है और मेजरली जो नतीजे हैं, रिजल्ट्स, उनके खराब होने के चलते आपको ये सेलिंग दिख रही है। और इस जो रिजल्ट सीजन है इसका एक खासियत रहा है कि थोड़े से ऑनलाइन एस्टिमेट भी आने पे काफी पिटाई आपको stocks में देखने को मिल रही है। तो अगर मुझे कुछ stocks खोजना है यहाँ पे कि जहाँ पे कुछ भी बाइंग आपको शायद देखने को मिले, तो आप Federal Bank private banking space में है, इस पे आप ध्यान रख सकते हैं क्योंकि स्टॉक में काफी ओवरऑल ब्रॉडर तेजी का प्राइस स्ट्रक्चर है। 195 का करंट मार्केट प्राइस है। शॉर्ट टर्म शायद 200 और 190 की रेंज में चौपी हो, बट जिस तरीके का सेटअप है मेरा मानना है कि स्टॉक रीअटेम्प्ट कर सकता है अपना स्विंग हाई जो करीबन 207 का है और उसे भी ब्रेकआउट की कोशिश कर सकता है। तो जिनके पास है उनको बने रहना है विद स्टॉप लॉस बिलो 185। नई खरीदारी भी कर सकते हैं विद स्टॉप लॉस बिलो 185। कुल मिला के 210, 215 ये आपके पोजिशनल टारगेट्स बनेंगे Federal Bank में।
प्राइवेट बैंकों में आपको पसंद आ रहा है, एक सौ पचासी रुपये के नीचे का स्टॉप लॉस लगा ले और ये आगे दो सौ पंद्रह रुपये तक भी जा सकता है। पोजिशनल कॉल है Federal Bank की तरफ से। और ये सही बात आपने अक्षय कही कि इस बार क्योंकि वैल्यूएशन इतने ज़्यादा थे कि अगर इनलाइन भी अगर रिजल्ट्स आ रहे हैं, उम्मीद के मुताबिक भी आ रहे हैं, तो भी बाज़ार उसे रोक नहीं पा रहा है, गिरावट उन शेयरों में ज़्यादा दिख रही है। अगर सरकारी बैंकों को अगर देखें तो यहाँ पर भी दबाव है, ज़्यादातर बैंक्स यहाँ पर कमज़ोर ही नज़र आ रहे हैं। आईओबी, कैनरा, महाराष्ट्र बैंक, एसबीआई सब गिरे हुए हैं, एक से तीन तीन परसेंट तक की गिरावट ज़्यादातर बैंकों में दिख रही है। आप बताइए राजेश जी, क्या सरकारी बैंकों में से कोई ऐसा कॉल है जहां लग रहा है आपको दम दिख रहा हो, चल सकता है आगे?
देखिए, पीएसयू बैंक्स में अगर देखें तो ऑलरेडी एक अंडर परफॉर्मेंस है और कोई स्ट्रेंथ हमें इस स्पेस में हमें देखने को नहीं मिल रहा है। एक स्टॉक जो है स्टेट बैंक, उसमें एक स्ट्रेंथ दिखाई दे रहा था लास्ट वीक, बट वो भी अगर आज देखें तो फ्लैट है, वन परसेंट डाउन है। एसबीआई अगर आप देखें तो एक रेंज है 825, 830 का, तो अगर ये रेंज हायर साइड में स्टेट बैंक में ब्रेक होता है तो इस स्टॉक में एक मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। नहीं तो लोअर साइड में अगर आप देखें तो अराउंड 800 के आसपास आता है, तो आ, क्योंकि ये एक आउट परफॉर्मर है तो इस बास्केट से तो वहां पे रीबाय कर सकते हैं। बट अगर आपको मोमेंटम चाहिए तो सलाह होगी 825, 830 ब्रेक करने की, उसके बाद इस स्टॉक में काफी अच्छा ट्रैक्शन देखने को मिल सकता है।
आरबीआई ने टाटा सन्स की लिस्टिंग में छूट की अर्जी खारिज कर दी है। अगर टाटा सन्स की लिस्टिंग हुई तो ग्रुप कंपनियों में सबसे ज्यादा फायदा टाटा केमिकल्स को होगा। पूरी डिटेल्स के साथ हमारी सहयोगी अशेषा जुड़ गई हैं। अशेषा बताइए।
बिल्कुल, अप्रैल के महीने में इस साल टाटा सन्स ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एप्लीकेशन डाली थी आ, उनके लिस्टिंग के नॉर्म्स में कुछ रिलैक्सेशन देने देने के लिए। आ, तो रूल्स के मुताबिक टाटा सन्स को सितंबर 2025 तक लिस्ट होना होगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अब ये एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी है, ऐसा ET Now Swadesh को पता चला है। सूत्रों के मुताबिक उनका मानना है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कोई स्पेशल एग्जेम्पशन टाटा सन्स को नहीं देना चाहती और इसी के चलते टाटा सन्स को सितंबर 2025 तक लिस्ट होना होना होगा। कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो टाटा स्टील करीब तीन परसेंट हिस्सेदारी होल्ड करती है टाटा सन्स की। टाटा मोटर्स के पास भी 3.1 परसेंट की हिस्सेदारी है, टाटा केमिकल्स के पास ढाई परसेंट की और टाटा पावर के पास भी करीब 1.7 परसेंट हिस्सेदारी टाटा सन्स की है। तो अगर टाटा सन्स लिस्ट होता है तो वैल्यू अनलॉकिंग ट्रिगर होगा और सभी stocks में तेज़ी दिखाई देगी। टाटा केमिकल्स पर सबसे ज़्यादा फोकस होगा, जिसके चलते स्टॉक में करीब 11 परसेंट की तेज़ी आज के ट्रेडिंग सेशन में मिली है। सो सूत्रों के हवालों से खबर है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कोई एग्जेम्पशन नहीं देगी लिस्टिंग नॉर्म्स में। सितंबर 2025 तक टाटा सन्स लिस्ट हो जाएगा, जिसके चलते टाटा केमिकल्स में करीब 11 से 12 परसेंट की तेज़ी आज दिखी है।
शुक्रिया शेषा ये पूरी डिटेल्स बताने के लिए। चलिए अब इस stocks पर भी एक बार फिर से राय ले लेते हैं। राजेश जी, टाटा केमिकल्स बताइए क्या करना चाहिए इस आज की तेजी के बाद? साढ़े दस परसेंट की तेजी है, क्या करें अब?
देखिए, फाइनली एक रेंज में से बाहर आ रहा है स्टॉक और जो इसका प्रीवियस रेंज था अराउंड 1150 का, तो वो ब्रेक हुआ है अपसाइड में। तो एक्सपेक्ट करें ये जो ट्रैक्शन है वह वो आने वाले सेशंस में कंटिन्यू रहेगा। बाय ऑन डिप की रणनीति रखिए। स्टॉक जो है यहाँ से 1330 1350 तक अपसाइड जा सकता है। जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था अराउंड 1150 वो अभी एक सपोर्ट के जैसा एक्ट करेगा। तो बाय ऑन डिप की रणनीति रखिए।
गिरावट में खरीदने की सलाह यहाँ पे टाटा केमिकल्स में अभी भी यहाँ पर बाइंग के मौके इनको दिख रहे हैं। एक स्टॉक है जहाँ पर आज काफ़ी ज़्यादा